नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्कू न्यूज़ में। दोस्तों, बात कर लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरों के संबंध में। उससे पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी न्यूज़ सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों, पहली खबर है यूपी पुलिस भर्ती महत्वपूर्ण सूचना। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती जो थी, जिसकी ट्रेनिंग का इंतजार बहुत सारे बच्चे बहुत लंबे समय से कर रहे हैं, उनके लिए न्यूज़ आ चुकी है। दोस्तों, पढ़ लेते हैं पूरी खबर क्या है। आरक्षी पद के चयनितों के दूसरे बैच की ट्रेनिंग मई से। जी हाँ दोस्तों, जो बच्चे अपने ट्रेनिंग का बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं उनके लिए खबर आ चुकी है, उनकी ट्रेनिंग मई से शुरू हो जाएगी। यूपी पुलिस में आरक्षी पद के लिए चयनित अभ्यर्थियों के दूसरे बैच की ट्रेनिंग मई में शुरू होगी। इसमें पहले चरण में चयनित कुल उनचास हजार पाँच सौ अड़सठ में से चौदह हजार अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण पर भेजा गया। प्रशिक्षण की अवधि छः माह है। मई के बाद अगला बैच नवंबर में प्रशिक्षण के लिए भेजा जा-, जाएगा। इसके बाद मई से जून तक शेष अभ्यर्थी ट्रेनिंग पर जा सकेंगे। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती व प्रोन्नति बोर्ड के अध्यक्ष आर के विश्वकर्मा का कहना है कि कोरोना के चलते बनी परिस्थितियों में बाकी के अभ्यर्थियों की ट्रेनिंग में भी अभी समय लगेगा। उधर ट्रेनिंग पर जाने का इंतजार कर रहे पैंतीस हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने पुलिस के आला अफसरों से उनका मेडिकल परीक्षण कराकर उन्हें नियुक्ति पत्र दिए जाने की मांग की है, मगर शासन ने इस पर कोई जवाब नहीं दिया है। तो दोस्तों, ये खबर हो गई, अ, कांस्टेबल भर्ती के ट्रेनिंग के संबंध में। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं हम यूपी ट्रिपल एस सी के धरने के संबंध में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पर कल दो भर्तियों के धरने हुए थे और वो धरने बहुत ही महत्वपूर्ण थे। पहला धरना था ग्राम विकास अधिकारी भर्ती 2018 और दूसरा धरना था केन सुपरवाइजर भर्ती 2016। तो बात कर लेते हैं पहले धरने के संबंध में। दोस्तों, दोस्तों ये है, चयनित अभ्यर्थियों ने सीएम आवास के सामने प्रदर्शन कर मांगी नियुक्ति। पढ़ लेते हैं पूरी खबर, इसमें क्या है। ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी, समाज कल्याण पर्यवेक्षक 18 के भर्ती के चयनित अभ्यर्थियों ने नियुक्ति की मांग को लेकर मुख्यमंत्री आवास के सामने प्रदर्शन किया। इस पर पुलिस ने अभ्यर्थियों को गिरफ्तार कर इनको गार्डन, इको गार्डन भेज दिया। पुल-, सोमवार को प्रदर्शन में शामिल सीतांशु शुक्ला ने बताया कि भर्ती का परिणाम 28 अगस्त 2019 को यूपी ट्रिपल एस सी की ओर से जारी किया, जारी हो चुका है। उन्होंने बताया कि परीक्षा के संबंध में कुछ अनियमितताओं की शिकायत अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को परीक्षा परिणाम घोषित होने के पश्चात की गई। इसकी जांच कार्रवाई प्रारंभ कर आयोग ने 29 फरवरी 2020 को पंद्रह सौ तिरपन छात्रों के अभिलेख सत्यापन के लिए प्रथम सूची जारी की और 5 दिन अभिलेख सत्यापन भी कराया गया। उन्होंने बताया कि इसके बाद लॉकडाउन के चलते काम ठप हो गया। लॉकडाउन खुलने के बाद आयोग ने 20 जून 2020 को वेबसाइट के जरिए सूचना दी कि भर्ती के संबंध में एसआईटी जांच गठित की गई है।
दोस्तों, वैसे तो वीडियो 18 के बच्चे कई बार धरना कर चुके हैं, लेकिन अभी तक इनकी बात कोई भी नहीं सुन रहा। और दोस्तों, जल्दी इनकी नियुक्ति हो, मैं ऐसी उम्मीद करता हूं। तो ठीक है दोस्तों, अब आते हैं अगली खबर पे। दोस्तों, अगला धरना था केन सुपरवाइजर भर्ती 2016 का। तो इसके बारे में पूरी न्यूज़ क्या है वो देख लेते हैं।
तक ना तो मतलब इसका तीन चरण हो गए हैं, परीक्षा बहुत कोशिश किया गया तो परीक्षा हुआ और परीक्षा के बाद में एक साल हो गए इंटरव्यू लिए, लेकिन अभी तक इसका फाइनल रिजल्ट नहीं दे रहे हैं। जब सचिव साहब से मिलते हैं तो वो बताते हैं कि भैया टाइम दे के भेज देते हैं और यहाँ पे ना तो कोई प्रदर्शन करने दे रहे हैं और ना मतलब रिजल्ट दे रहे हैं। आज जब सचिव साहब से बात की तो वो मिले भी नहीं और वो बोले कि मतलब जाके अध्यक्ष साहब से मिलिएगा। और जब वहाँ से बात करते हैं तो कहते हैं शासन से मतलब अभी अप्रूवल नहीं मिला है। इसके वजह से हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं और बार बार हम लोग आते हैं और यहाँ से केवल निराशा होकर चले जाते हैं और फाइनल रिजल्ट देने का इन लोगों का नाम नहीं है। ये
कितने अभ्यर्थी हैं यहाँ पे?
यहाँ पे लगभग पच्चीस तीस अभ्यर्थी थे, लेकिन कुछ लोगों को एच एस ओ ने मतलब भगा दिया यहाँ से। अभी तो पुलिस आई थी, हम लोग सुबह से ही हैं और पचास अभ्यर्थी लगभग थे। तो एच एस ओ आए यहाँ पे, मतलब सबको समझा के भगा दिए और वो बोले कि अगर यहाँ पे रहोगे तो एक सौ चौवालीस धारा लगी है, हम आप लोगों को जेल भेज देंगे और इसके बाद नौकरी वोकरी सब भूल जाओगे।
कोई आश्वासन मिला आपको किसी अधिकारी?
आश्वासन अभी तक कुछ नहीं मिला है। अभी सचिव से मिल के मिलने गए थे तो वो बोले कि मतलब अभी तक वो टाइम दे दिए कि 10 तक इंतज़ार करो, 10 जनवरी तक इंतज़ार करो। और इससे पहले हम दो तीन बार आ चुके हैं, तो वो पहले बोले थे कि दिसंबर तक इंतज़ार करो, 25 दिसंबर तक, 25 दिसंबर तक हर हालत में मैं रिजल्ट दे दूंगा और अभी तक रिजल्ट नहीं आया। अब 10 जनवरी गया है, अब आज बता रहे हैं कि अध्यक्ष साहब नहीं हैं, इसके वजह से अभी कुछ नहीं कह सकते हैं कब तक रिजल्ट आएगा कब तक नहीं आएगा, इसका कोई कंफर्म इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं।
क्या नाम है सचिव का? क्या नाम है?
आशुतोष अग्निहोत्री जी हैं,
क्या है?
सचिव हैं, सचिव
यूपी ट्रिपल एस सी के।
यूपी ट्रिपल एस सी के। और बार बार यहाँ केवल आश्वासन मिलता है, रिजल्ट नहीं मिल रहा है और हम लोग इतना परेशान हैं कि चार साल से परेशान हैं।
तो दोस्तों, आपने देखा किस तरह से यूपी ट्रिपल एस सी पर लगातार बच्चे धरना कर रहे हैं, लेकिन उनकी बात सुनने को कोई तैयार नहीं है। अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के संबंध में। दोस्तों, भर्ती है खंड शिक्षा अधिकारी बीईओ के संबंध में। 309 पदों पर चयन, 112 रहेंगे खाली। महानिदेशक ने शासन को 112 पदों को समाप्त करने का भेजा प्रस्ताव। दोस्तों, पढ़ लेते हैं इसे पूरी खबर क्या है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने 16 अगस्त को 309 पदों पर खंड शिक्षा अधिकारी के चयन के लिए लिखित परीक्षा कराई। दूसरे ही दिन 17 अगस्त को महानिदेशक स्कूल शिक्षा ने इस संवर्ग के 112 पदों को खत्म करने का प्रस्ताव भेजा। इन पदों को युक्ति संगत करने पर शासन सहमत हुआ, लेकिन इतने पदों को खत्म करने से इनकार कर दिया।
कहा है कि इन पदों को रिक्त रखा जा सकता है। इस पत्राचार से हर कोई हैरान है कि एक और रिक्त पदों के लिए चयन हो रहा है, एक और रिक्त पदों के लिए चयन हो रहा है और साथ ही उन्हीं पदों को खत्म करने का भी प्रस्ताव दिया जा रहा है। ऐसे में सवाल उठा रहे हैं कि यदि वह करना ही था तो चयन का अधियाचन भेजने से पहले क्यों नहीं हुआ? चयनित होकर जब अभ्यर्थी आएंगे तो उन्हें कहाँ रखा जाएगा? सवाल यह भी है कि कैबिनेट से स्वीकृत पदों को रिक्त कैसे रखा जा सकता है। बेसिक शिक्षा विभाग इन दिनों खंड शिक्षा अधिकारियों का चयन करा रहा है। इस पद की नियमावली न होने व विज्ञापन में संवर्ग को समूह गैर लिखने पर पहले से नाराजगी है। अब 112 पदों का रिक्त रखने के आदेश से खंड शिक्षा अधिकारी आहत हैं। उनका कहना है कि खंड शिक्षा अधिकारी के 1031 पदों को फरवरी 2009 की कैबिनेट ने स्वीकृति दी थी। उसी आधार पर 14 जुलाई 2011 को संवर्ग के पुनर्गठन का शासनादेश जारी हुआ। उस समय इकहत्तर जिलों में बीएसए कार्यालय पर एक पद, 820 विकास खंड में एक एक और 12 महानगरों में चार चार, अन्य अट्ठावन नगरों में एक एक और 17 मंडल मुख्यालयों में उर्दू व संस्कृत उप शिक्षा निदेशालय कार्यालय में एक एक पद तय हुआ था। नौ साल बाद प्रदेश में जिला मुख्यालय, महानगर आदि सब बढ़ गए हैं, फिर भी पद खत्म करने का प्रस्ताव भेजा गया, वह भी उस समय जब रिक्त पदों के सापेक्ष चयन चल रहा है। दोस्तों, इन पदों को खत्म करने का प्रस्ताव जो भेजा गया है, ऐसा नहीं होना चाहिए। बच्चे बहुत मेहनत करते हैं, बहुत मेहनत करने के बाद ये परीक्षा पास करते हैं, बहुत लंबे समय तक अपने परिणाम का इंतजार भी करते हैं और जब भर्ती पूरी होने को आ रही है तो इसमें 112 पदों को ख़त्म करने की बात चल रही है। तो यही सोचूंगा मैं तो ये पद ख़त्म ना हो और जो बच्चे हैं उन सभी का इसमें चयन हो। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की खबरें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।